नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप लोगों का एक और QnA वीडियो में। और जो लोकेशन यहाँ पर आप देख रहे हैं ना, अभी अभी थोड़ी देर पहले यहाँ पर शेर जो है पानी पी के गया है, हमने सोचा फटाफट शूट कर लेते हैं यहाँ पे। तो पहला सवाल है दीपक का। दीपक राम राम बोल रहे हैं। राम राम भाई, इनके पास जो है क्विड कार है 2017 मॉडल, पैंसठ हज़ार दो सौ किलोमीटर चल चुकी है, दो लाख साठ हज़ार में सेल कर रहा हूँ।
राम राम भाई। अच्छा।
क्या ये डिसीजन जो है सही है? और क्या मेरे को इस बजट में कोई second hand car best condition में मिल जाएगी? मैं आर्मी पर्सन हूँ। बहुत अच्छी बात है भाई जी, अर्जेंट है इनका सवाल।
आ, देखो आपकी दो साठ के अंदर निकल रही है, काफ़ी ठीक प्राइस में निकल रही है, आप उसको निकाल दो।
हम्म
हम समझ रहे हैं कि आपको मज़ा नहीं आ रहा होगा उसको चलाने के में, और आप कह रहे हो कि यार थोड़ा सा इनको थोड़ा सा बजट बढ़ाना पड़ेगा दीपक भाई, और थोड़ा सा अगर मतलब कि ये सत्तर एक हज़ार के आसपास और बढ़ाते हो तो एक टियागो जो है वो आ जाएगी एक अच्छी कंडीशन के अंदर, लगभग 2017।
हम्म सत्रह अठारह वाली आ जाएगी टियागो अच्छी कंडीशन में। और दूसरी बात ये है ना, अगर आप दो साठ में गाड़ी लेने की कोशिश करोगे तो रिट्ज रिट्ज टाइप की गाड़ी आएंगी, तेरह चौदह मॉडल, थोड़ा सा ज़्यादा पुराना हो जाएगा वो, ठीक है ना।
हाँ,
अगर आपको नहीं चाहिए गाड़ी, मतलब कि ऊंचा मॉडल चाहिए दो हज़ार सत्रह अठारह का, तो टियागो एक बेहतरीन ऑप्शन हो सकता है आपके लिए।
कई साल तक आप उसको रख सकते हो।
हाँ
और हालांकि रिट्ज अगर लोगे तो वो भी आपकी जो करंट गाड़ी है उससे तो अच्छा ही चलेगी।
हाँ, बात यहाँ पर ये आती क्योंकि आप आर्मी में हैं, कम चलाते हैं, तो ऐसी गाड़ी रखिए जिसको आप लंबे समय तक रख सकते हैं।
ट्रू।
मीत भाई यहाँ पर पूछ रहे हैं, दो से तीन लाख का बजट है, सेकंड हैंड सेडान कार और अच्छी बूट स्पेस वाली चाहिए, एवरेज का कोई चक्कर नहीं है। प्राइमरी कार इनकी जो है वेंटो है, तो इसलिए एक एस एक्स फोर पसंद आई है, लॉन्ग ट्रिप Highway पर चलेगी, अबाउट 500 से 600 किलोमीटर के ट्रिप जो है तीन चार लगेंगे एक महीने में। गाड़ी चलाने में मज़ा आना चाहिए क्योंकि वेंटो की आदत है इनको, बिल्कुल सही बात है, कॉम्प्रोमाइज़ यहाँ पर नहीं हो सकता। बट चलाता आराम से हूँ, मैक्सिमम टू मैक्सिमम अस्सी। ये इस टाइप के चलाते होंगे, पंजा दबा के खींच के अस्सी में ले आके रोक देते होंगे।
<laughs> एवरेज निकाल रहे हो।
गाड़ी में पंच होना चाहिए, सजेस्ट करो भाई। एस एक्स फोर।
देख देखिए यार, एस एक्स फोर आपने देख रखी है, आपको पसंद है, बहुत अच्छी कंडीशन के अंदर है तो बहुत बढ़िया बात है।
हम्म हम्म
लेकिन क्योंकि हमने भी बहुत सारे, क्योंकि एस एक्स फोर यूज्ड गाड़ी के अंदर बहुत तगड़ी बिकी हैं वो गाड़ियां, ठीक है, क्योंकि गाड़ी बहुत अच्छी थी वो यार।
हम्म
पहली बात ये देख लेना कि उसकी बॉडी के अंदर गलावट ना आई हो, जंग वगैरह ना लगी हो, ठीक है।
हम्म
एक बार सर्विस हिस्ट्री तो पता नहीं होगी कि नहीं होगी, लेकिन फिर भी इंजन कंडीशन वगैरह आप देख लेना। अगर आपको पसंद है तो तुरंत उठा सकते हो उस गाड़ी, गाड़ी काफी अच्छी है।
वेंटो जितना पंच आपको नहीं मिलेगा, लेकिन फिर भी ठीक ठाक मिल जाता है और Highway में बहुत अच्छी स्टेबल गाड़ी थी यार वो।
बड़ा तगड़ा आपको स्पेस मिलेगा, सोफा नुमा सीटें, मतलब कि मज़ेदार चीज़ें रहेंगी उसमें।
हम्म, संतोष भाई का अगला सवाल है यहाँ पर, और ये सवाल बहुत भयंकर कंफ्यूजन क्रिएट कर रहा है इनके लिए, और सवाल भी तगड़ा है, सुनना आप लोग भी। इनको 1040 में एस क्रॉस का जेटा वेरिएंट मिल रहा है और दस पचासी में इनको नेक्सॉन एक्स जेड प्लस मिल रही है।
हम्म
फैमिली के लिए गाड़ी चाहिए, चार एडल्ट्स होंगे, एक बच्चा रहेगा, और इनकी जो मंथली रन है हज़ार किलोमीटर के आसपास है।
हम्म हम्म हम्म।
दूसरी चीज़ 80 परसेंट इन भाई साहब का जो रन है वो दिल्ली के अंदर रहेगा और 20 परसेंट Highway में रहेगा। कौन सी बेस्ट कार रहेगी इनके लिए
देख वही है कि 80 परसेंट आपका रन जो है सिटी के अंदर है।
सिटी के अंदर, वो भी बम्पर टू बम्पर मान के चलो।
देख हाँ गाड़ी दोनों ही काफ़ी अच्छी है, सही मायने में गाड़ी दोनों ही अच्छी है, मतलब कि ये आपका एस क्रॉस भी काफ़ी अच्छी है और हम यहाँ पर आपको बताना भी एस क्रॉस ही चाहेंगे क्योंकि इसका इंजन थोड़ा सा आपको ज़्यादा रिफाइन मिलेगा।
हम्म
दूसरी बात ये कि आपको स्पेस भी इसके अंदर ज़्यादा मिलेगा, जो फिट एंड फिनिश की क्वालिटी वगैरह जो है वो भी आपको इसके अंदर थोड़ी सी बेहतर मिलने वाली है।
हम्म अगर आपका यहाँ पर 80 परसेंट Highway होता है ना, 100 परसेंट हम आपको नेक्सॉन रिकमेंड करते हैं। टर्बो चार्ज इंजन है, टर्बो चार्ज इंजन जो है सिटी में थोड़ा सा परेशान करेगा, लेकिन Highway में किंग बन के चलता है वो।
हम्म हाँ, आपको एवरेज कम निकालेगा नेक्सॉन सिटी के अंदर, ये देख लेना आप, ठीक है।
हाँ हम्म
तो ये नेचुरल एस्पिरेटेड जो है वो ज़्यादा बढ़िया रहेगा आपके लिए।
हम्म सही बात है। और सेफ्टी अगर आपकी फर्स्ट चॉइस है तो फिर नेक्सॉन देख लीजिए।
हम्म
आप अपनी रिक्वायरमेंट को समझिए, ठीक है। दोनों गाड़ियां आप ले लोगे ना, आप कभी दुखी नहीं होंगे। कैसे नवा पूछ रहे हैं कि मैं हिमाचल से, मुझे एक फैमिली कार चाहिए, और दो कार इन्होंने शॉर्टलिस्ट करी है, polo T S I Highline plus और दूसरी ecosport diesel. मुझे बेस्ट कार सजेस्ट करें फैमिली के लिए। चार लोग हैं, पाँच छः से लेकर पाँच आठ की इनकी हाइट है फैमिली के अंदर। ecosport diesel इंजन के नॉइजी बिहेवियर की वजह से अवॉइड करना चाह रहा हूँ। पहली प्रेफरेंस polo है, ऑल्सो बहुत कंफ्यूज हूँ, प्लीज़ सजेस्ट करो इन दोनों में से कौन सी अच्छी कार जिसका पिकअप अच्छा हो, क्योंकि कार हिल्स में चलनी है।
हम्म
दस लाख का बजट है इनका, वैसे उन दोनों में दस लाख के बजट में बतानी है इनको।
आपने जो जो दोनों गाड़ियां जो शॉर्ट लिस्ट करी है ना, उनका बिहेवियर बिल्कुल अलग अलग है, ठीक है। <laughs> आपका रीजन भी बिल्कुल अलग है। आपने डीजल चूज करी लेकिन उसको जो है आपको आवाज़ पसंद नहीं आ रही। हर एक डीजल इंजन के अंदर थोड़ी बहुत नॉइस आएगी।
हम्म
बहुत ही तगड़ी, बहुत ही मानी हुई गाड़ी है ecosport diesel, ठीक है।
हम्म
अगर आप उसको उठा लेते हो, वो हमें ज़्यादा वैल्यू फॉर मनी लग रही है, ठीक है, तो आप उसको उठा लो।
हम्म
स्पेसियस भी जो है वो ज़्यादा रहेगी, ज़्यादा प्रैक्टिकल भी रहेगी पहाड़ों के अंदर भी, ठीक है।
हम्म
थोड़ी बहुत इंजन की जो नॉइस आती है वो कुछ दिन के अंदर आपको वो फील आना बंद हो जाएगा।
और मेरे हिसाब से तो बाहर ज़्यादा आवाज़ आती है, अंदर ना के बराबर समझो। आप अगर खिड़की खोल के चला रहे हैं तब आपको सुनाई देगी, बंद करके चलाओगे तो आपको कुछ ऐसा एहसास नहीं होगा। लेकिन आवाज़ और जो परफॉर्मेंस है वो दोनों मैच करती है। polo में क्या होगा भाई साहब, फैमिली कार तो आप ले रहे हो polo को, लेकिन आपको कुछ टाइम के बाद रियलाइज़ होगा कि बहुत कंजेस्टेड गाड़ी है वो।
भाई लोग इको स्पोर्ट बेच के पुराने वाली नई इको स्पोर्ट ले रहे हैं, ऐसे भी हमने लोग देखे हैं, ठीक है।
नो डाउट polo बहुत अच्छी गाड़ी है, चलाने में आपको मज़ा आएगा, और लेकिन इससे बढ़िया तो यार rapid ले लो दस लाख में, rapid राइडर ले लो, polo क्यों ले रहे हो अगर फैमिली कार ले रहे हो तो, है ना।
हाँ हाँ, लेकिन फिर भी हमारा इको स्पोर्ट जो है वो सबसे टॉप प्रायोरिटी के ऊपर रहेगा यहाँ पर, ठीक है। और यार आपको जो सर्विस कॉस्ट भी सस्ती पड़ेगी उसकी, बहुत ठीक है।
ज़्यादा सस्ती पड़ेगी यार। अभिषेक भाई पूछ रहे हैं कि I am confuse between Kia Sonet 1.2 और EcoSport petrol. Sonet under power ना हो और इकोस्पोर्ट माइलेज कम ना दे, कौन सी बेटर रहेगी? और मेरी मंथली रनिंग है 500 किलोमीटर, डीजल इनको चाहिए नहीं।
अब ये दोनों गाड़ियां नए तरीके से निकाल रहे हैं जो आपने बताई है ना चीजें, मजाक कर रहे हैं। इन दोनों गाड़ियों में ये दोनों चीजें हैं भाई। इको स्पोर्ट आपको माइलेज नहीं देगी, वो थोड़ी सी अंडर पावर है, ठीक है।
हम्म
आपकी Highway की मतलब क्या रनिंग नहीं है ना इनकी, तो क्या फर्क पड़ेगा आपको, ठीक है।
रनिंग 500 किलोमीटर है बस।
अब इको स्पोर्ट उठा लो पेट्रोल के अंदर, मैं बता दूं बारह से तेरह की एवरेज आपको निकाल करके देगी वो गाड़ी, ठीक है। सिटी के अंदर लगभग आपको दस के आसपास की माइलेज जो है वो निकाल के देगी, लेकिन अंडर पावर आपको फील नहीं होगी, मजा भी आएगा उसमें।
सोनेट 1.2 से काफ़ी बेहतर है यार वो गाड़ी चलाने के अंदर एटलीस्ट, और दूसरा जो है ना फील करने में भी अच्छी गाड़ी है वो, एक एसयूवी वाला फील देगी आपको।
लोग कहेंगे हम फोर्ड को जल्दी से जाने नहीं देंगे कहीं पे, ठीक है।
वैभव भाई पूछ रहे हैं कि वी डब्ल्यू एमियो इनको 2017 मॉडल डीजल में 60,000 किलोमीटर चली हुई, चार लाख में मिल रही है। महीने की रनिंग है इनकी बहुत ज़्यादा, जो है 5000 किलोमीटर, 60% Highway रहता है, 40% सिटी रहती है।
हम्म,
चार लोग हैं फैमिली में और एक कुत्ता है, ठीक है।
अच्छा
और गाड़ी हल्की फुल्की टचिंग के साथ है, डोर पेंट पेंट हुए हैं साइड से।
देखो यार, सबसे पहले रिजेक्शन का कारण तो यही आ गया कि आप फैमिली के अंदर चार मेंबर हैं, ठीक है, पीछे वाले के लिए स्पेस नहीं है, और ऊपर से अगर आपका कुत्ता शरारती हुआ तो फिर तो और भी खतरनाक काम हो गया।
हम्म
गाड़ी बहुत तगड़ी है, एक तरीके से रॉकेट है, लेकिन आप इसको as a two seater type ही चला करके मतलब कि समझ के चलिए, दो बंदों को तो बड़ा मजा आएगा, लेकिन पीछे वालों को मजा नहीं आएगा।
हम्म हम्म एक रिजेक्ट करने का दूसरा रीज़न मेरे हिसाब से ये भी है कि यार पाँच हज़ार आप चलाते हो तो मैं साल में कितना हो गया,
मतलब साल के अंदर काफी बारह साठ हजार के आसपास हो गया।
साठ हज़ार किलोमीटर में इसकी मान लो पंद्रह हज़ार किलोमीटर में इसकी सर्विस होती है, चार बार सर्विस होगी, एक कॉस्ट मान के चलो सर्विस की पंद्रह हज़ार के आसपास आपको बहुत ज़्यादा कॉस्ट पड़ने वाली है। अगर आपकी साल, साल में रनिंग दस के आसपास होती, पंद्रह के आसपास होती, साल में एक ही बार जाना होता और पंद्रह बीस हज़ार उसमें खर्चा आ भी जाता, तो कहीं ना कहीं परफॉर्मेंस वाइज गाड़ी में मैच हो जाता। आप थोड़े से मजे ले रहे हो गाड़ी से तो गाड़ी थोड़ा सा पैसा डिजर्व करती है, लेकिन यहाँ पर ओवरऑल अगर देखा जाए साल में बहुत महंगी पड़ेगी आपको।
आपकी रिक्वायरमेंट के हिसाब से भी फिट नहीं बैठ रही दोस्त।
हम्म तो इसको तो रिजेक्ट ही कर दो भाई साहब। यहाँ पर जितिन भाई पूछ रहे हैं कि ये बरेली से हैं, मेरा सवाल ये है कि मैंने अप्रोक्स दो साल पहले टाटा टियागो ली थी सेकेंड हैंड, सिर्फ 6000 किलोमीटर चली हुई, और अब उसे दो साल के अंदर मैंने अस्सी हज़ार चला दिया है।
हम्म
अब मैं उसमें सीएनजी या एलपीजी लगवाने की सोच रहा हूँ, आपके अकॉर्डिंग क्या ज़्यादा बेहतर रहेगा? और मेरी कार में केबिन नॉइज़ बहुत ज़्यादा बढ़ गई है, तो मैं उसमें डैम्पिंग करवाने की सोच रहा हूँ, तो क्या आप डैम्पिंग से बेटर कुछ और सजेस्ट कर सकते हो? और एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आपके कि प्लीज़ वीडियो में आप मेरे क्वेश्चन का आंसर दो, प्लीज़ उसका लिंक <laughs> मुझे शेयर कर देना।
अच्छा, लिंक भी शेयर करना। वैसे हम आपको बताएंगे, बड़ी जल्दी अकल आ गई आपको यार, है? एक तो यूज्ड गाड़ी उठाई आपने, ठीक है, दूसरा सीएनजी की अब सोच रहे हो अस्सी हजार चलाने के बाद।
एक साल में चालीस हजार भाई साहब सैल्यूट है आपको। <laughs>
<laughs> क्या करते हो? लेकिन बात ऐसी है कि उसके अंदर सीएनजी वीएनजी मत लगवा, नहीं सीएनजी तो लगवा लो, डैम्पिंग वगैरह मत करवाना।
हाँ।
ऑलरेडी इतना ज्यादा वेट हो जाएगा गाड़ी के अंदर तो थोड़ा सा दब के चलेगी वो, ठीक है।
हम्म।
और आपने वही बात है कि इतना खतरनाक रगड़ रहे हैं, ठीक है, गाड़ी को।
तोड़ने के लिए लिया आपने गाड़ी है।
सिंपल सी बात ये है, तो क्या उसके अंदर आवाज वगैरह आ भी जाती है तो क्या थोड़ा सा रफ फील आएगा गाड़ी में।
हम्म।
सीएनजी लगवा ले भाई, तीन चार बार पैसे वसूल कर चुके होते हैं आप।
<laughs> यहाँ पर जयशील भाई पूछ रहे हैं कि X U V three double O W eight और Nexon XZ plus S in diesel manual और creta और सेल्टोस बेस मॉडल और सोनेट जी टी एक्स, सोनेट तो मत ही लेना। मंथली रनिंग इनकी है 2500 के आसपास, 80% जो है इनको Highway में चलना होता है, 20% सिटी में चलना होता है। पेट्रोल इनको खरीदना नहीं है, सीएनजी इनको पसंद नहीं है। पेट्रोल इसलिए नहीं खरीदना है क्योंकि पेट्रोल के प्राइस बहुत ज़्यादा हो चुके हैं।
देखो यार जैसिल भाई, ऐसा है कि दोनों चॉइस आपके लिए काफी सही रहेंगी। पहली बात तो हमारी फर्स्ट प्रायोरिटी ये रहेगी कि आप जो है XUV300 के ऊपर जाओ। उसके रीजन हम आपको बताते हैं। एक तो आपको ठीक ठाक मॉडल मिल जाएगा, उसके अंदर फीचर भी अच्छे खासे आपको मिल जाएंगे। दूसरा क्या है, उसके अंदर स्पेस जो है ना वो आपको creta और सेल्टोस जितना ही मिल जाएगा, अंदर का जो कैबिन जो स्पेस है वो। तीसरी चीज की सेफ्टी रेटिंग उसकी फाइव स्टार है, मतलब नेक्सॉन से भी एक थोड़ा सा और ऊपर है वो गाड़ी सेफ्टी के अंदर।
हम्म।
Highway के ऊपर जम के चलती है
और इनका 80% यूज़ Highway में ही है।
और Highway का ही यूज है आपका, तो डेफिनेटली उसके ऊपर जा सकते हो।
हम्म। हम्म।
लेकिन अगर आपको बड़ी गाड़ी चाहिए, मतलब दिखने के अंदर भाई थोड़ी बड़ी गाड़ी हो, तो फिर आप creta वगैरह का या सेल्टोस का बेस वेरिएंट उठा सकते हो। लेकिन इनसे भी ज्यादा मजा आपको एक्सयूवी देगी, क्योंकि चलने में भी बड़ी मजेदार है वो।
तो ये रीज़न है। कहीं ना कहीं एक्सयूवी की कुछ कमी है, जैसे बूट स्पेस ना होना, वो आपको खटकती है तो आपको मजबूरन जाना पड़ेगा सेल्टोस वगैरह में। जॉली सिंह यहाँ पर पूछ रहे हैं कि इनका जो बजट है साढ़े छः लाख का है, इससे ऊपर नहीं जा सकते। ये ऑल्टो 800 है, 2009 में ली थी, फर्स्ट ओनर है, तीस हजार किलोमीटर चली है अभी तक 2009 से।
हम्म हम्म
पहले घर पास था वर्क प्लेस से, इसलिए ज़्यादा नहीं चली।
हम्म
अब वर्क प्लेस 12 किलोमीटर है, अब चल रही है गाड़ी ज़्यादा, पर अब मज़ा नहीं आता ऑल्टो पे।
हम्म हम्म
कोई अच्छी गाड़ी बताइए जिसमें पावर हो।
हम्म।
दो गाड़ी नहीं पसंद, वैगनार और टियागो। <laughs> नहीं पसंद है इनको वैगनार और टियागो। पांच फैमिली मेंबर के लिए गाड़ी चाहिए, साढ़े छः लाख का बजट है इनका।
कोई सीएनजी वगैरह का भी प्लान है इनका?
नहीं, बारह किलोमीटर है।
देखो यार इस रेंज के अंदर जो है, वैसे तो अगर करंट की बात कर रहे हैं तो जो पसंद नहीं है, पहली बात तो टियागो पसंद नहीं है, वो हम आपको सजेस्ट करते हैं। दूसरा आप इग्निस के ऊपर जा सकते हैं, नहीं तो अभी जो टाटा पंच मारने वाली है उसके लिए वेट कर लो, आपको हो सकता है कि मजे आ जाएं उस गाड़ी में।
हम्म बिल्कुल, और आएंगे भी मजे हंड्रेड एंड वन परसेंट। हमारी तो यही सोच है और हमें लगता भी है ऐसा, बाकी देख लो।
जी हाँ, सेफ भी आएगी वो गाड़ी, ठीक है, वही है अल्फा प्लेटफॉर्म के ऊपर आएगी तो।
हम्म शशि यहाँ पर पूछ रहे हैं कि मेरे पापा स्प्लेंडर बाइक लेने के लिए बोल रहे हैं, लेकिन आपकी नैनो वाली वीडियो देखने के बाद अब सोच रहा हूँ कि नैनो ली जाए। ये मेरी पहली कार होगी, चलाना भी मैं इसी में सीखूंगा।
हम्म
वेरी गुड। कितने में लेनी चाहिए, कौन सा मॉडल और क्या मैं उसमें सीएनजी लगवा सकता हूँ? फिर इनका कुछ दिनों के बाद सवाल फिर से आया है। आपको मैसेज करने के बाद मैंने थोड़ा सर्च करने की कोशिश की और मुझे नैनो का जेनेक्स मॉडल बहुत सही लगा। मुझे ये जानना है कि मॉडल सेकेंड हैंड कितने तक ले लेना चाहिए, सलाह दें। मेरे परिवार में चार मेंबर है और मेरी सैलरी पंद्रह हज़ार के आसपास की है, क्या मुझे लेनी चाहिए या फिर नहीं लेनी चाहिए? जेनेक्स बहुत बढ़िया मॉडल है, उसमें एएमटी भी आता है, अगर आपको एएमटी सही रेट में मिल रहा है तो आप ले सकते हैं। दूसरी चीज़ पावर स्टीयरिंग आता है। थोड़ा सा ना फील गुड फैक्टर बढ़ गया था गाड़ी में जेनेक्स जब से आई थी नैनो में। पहले थोड़ा सा आ, थोड़ा सा मतलब कि हार्ड सी लगती थी, लेकिन थोड़ा सा सॉफ्टनेस बढ़ा दी गाड़ी के अंदर, अच्छा फील आएगा आपको।
हम्म
और सवा लाख के आसपास से लेकर एक तीस के आसपास, एक चालीस के आसपास बहुत बढ़िया कंडीशन में मिल जाएगी। और तुझे क्या लगता है पंद्रह हज़ार सैलरी के बावजूद लेनी चाहिए?
यूज़ के ऊपर डिपेंड करता है। पंद्रह हज़ार सैलरी ठीक है, लेकिन आप एक कंप्लीट मतलब एक तरीके से पूरी फैमिली मूव करेगी यार उसके अंदर, ठीक है, वो फोर सीटर आप एक एज ए यूज़ कर सकते हो उस गाड़ी को।
हम्म
स्प्लेंडर से कहीं ज़्यादा सेफ भी रहेगी, मतलब किसी भी टू व्हीलर से ज़्यादा सेफ रहेगी, कहने को एक गाड़ी भी रहेगी। और ऐसा नहीं है एवरेज भी उसकी अच्छी है, तो ऐसा नहीं है कि एवरेज भी गाड़ियों के हिसाब से तो काफ़ी ज़्यादा अच्छी आपको एवरेज भी निकाल करके दे देगी,
हम्म Highway में आपको पच्चीस के आसपास का एवरेज मिलेगा उसमें।
तो दे सकते हो, मतलब कि ले सकते हो डेफिनेटली। और ऐसी बात है कि यार, और लेकिन मिल जाए वो एक बहुत बड़ी बात है, क्योंकि जिनके भी पास है वो जल्दी से बेचते नहीं है, ठीक है, इसने बेच दी थी।
ट्रू, क्योंकि
<laughs>
मेरी तो बहुत बड़ी गलती थी यार, अब क्या बताऊं मैं। नैनो वाली वीडियो देखना, मैंने उसमें अपनी दास्तां आपको सुनाई है। दूसरी चीज़ सीएनजी में भी आती थी नैनो, ठीक है, सीएनजी में आती थी, लेकिन सीएनजी लगवाने का सोचो मत यार, दो सिलेंडर इंजन है, वैसे ही उसमें थोड़ा बहुत वाइब्रेशन है और आपको मतलब मज़ा नहीं आएगा, और फिर थोड़ा बहुत उसमें छोटा सा टैंक लगेगा, क्या कर लोगे, इससे अच्छा पेट्रोल में ही रहने दो, ठीक है, और वैसे ही चलाओ आप, अच्छा एवरेज वैसे ही मिल जाएगा आपको।
हाँ। हम्म
चार लोगों के लिए बहुत बढ़िया है। और जैसे स्प्लेंडर साठ का एवरेज देती है तो चार लोगों के हिसाब से डिवाइडेड डिवाइड कर लो, पच्चीस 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 पच्चीस।
<laughs>
एक अच्छा डिसीज़न होगा आपका वैसे पहली कार के तौर पर।
तो दोस्तों ये जो थे सारे सवाल हमने हमारे Instagram हैंडल से उठाए थे। लिंक आपको स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा, नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर भी डाल देंगे, वहां पर जाकर के फॉलो कर लीजिए। आपने सिर्फ क्वेश्चन पूछना है वहां पर, हम नेक्स्ट QnA के अंदर आपके वहां पर सवालों के जवाब देंगे, ठीक है।
हम्म बिल्कुल।
तो और अगर आपको बहुत ज़्यादा जल्दबाजी है और अगर यहाँ पे क्वेश्चन नहीं लिया गया तो ऐसा कई बार हो जाता है यार, तो नीचे डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दिया गया है हमारी वेबसाइट का, वहां पर जाकर के आप क्वेश्चन पूछिए, विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स हम आपको वहां पर भी रिप्लाई दे देते हैं, ठीक है।
हम्म हम्म जी बिल्कुल।
तो मिलते हैं ऐसे किसी नेक्स्ट वीडियो के अंदर, और लोकेशन का हम थोड़ा सा और ज़्यादा मजा लेंगे, अभी थोड़ा सा इसके साथ फन करेंगे। <laughs> तो आ, मिलिए नेक्स्ट वीडियो के अंदर इसी मैसेज के साथ कि अगर फोर व्हीलर चलाते हैं तो सीट बेल्ट जरूर डालिएगा, टू व्हीलर अगर चलाते हैं तो हेलमेट जरूर पहनिएगा। जय हिंद, जय भारत।
भारत माता की जय।